तो चलिए सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो साथ ही साथ कमेंड करके बताइएगा कि आपके पसंद की फिल्म कौन सी है तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें इस अपते रिली जुए एक्सेंट ड्रामा फिल्म सरी पोडा सरीवारम के बारे में जि साथ नजर आ रहे है तमिल एक्टर S.J. सूरिया बताना चाहूंगा दोस्तों यहाँ पर सूरिया सटर्डे वेसे तो एक तेलगो फिल्म है लेकिन इस फिल्म को हिंदी और बाकी साथ लेंग्विजेस में भी पास दिन पहले रिलिच किया गया था बताना चाहूंगा दोस् बोक्स ओफिस पर विकेंड पे तगड़ी कमय की वही दोस्तों वीग डेज आते ही इस फिल्म का बोक्स ओफिस पर जो होल्ड है वो भी डिसेंड बना हुआ है जिया दोस्तों आपको बता दे कि फिल्म रिलिच हुई थी गुरुवार जिसके चलते इस मूवी का विकेंड चार दिनों का रहा था और फिल्म ने चार दिनों में तो सांदार कमय की वही ये फिल्म पाच्वे दिन भी बोक्स ओफिस पर तगड़ा कलेक्शन कर रही है अगर बात के जाए सूरिया सटरडे के पास दिनों के ओल लेंग्वेज वॉल्ड वाइट कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बतादे कि इस फिल्म ने रिलिज होते ही पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन 11.35 लाक रुपे का किया था वहीं दूसरे दिन कमाय थे 6.47 लाक रुपे तो थीसरे दिन 9.15 लाक रुपे वही दोस्तो चोथे दिन था संडे जिसके चलते इस फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ा उच्छाल आया और फिल्म ने चोथे दिन इंडिया नेट कलेक्शन 11 करोड 3 लाक रुपे का किया अब बात करें इस फिल्म के आज यानि कि पाच्वे दिन के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बता दे कि फिल्म को जो पाच्वे दिन उक्किपेंज से मिली है वो चोते दिन के मुकाबले साहट से 65% ड्रोप हो चुकी है यानि कि दोस्तों सूरिया सटर्डे फिल्म अपने पाच्वे दिन भी इंडिया नेट कलेक्शन 4 करोड 50 लाक रुपे का कर रही है इसी के साथ दोस्तों सूरिया सटर्डे का सुरुवाती 5 दिनों में ओल इंडिया नेट कलेक्शन सभी भासाओं से 42 करोड 50 लाक रुपे का हो कर ली है इसी के साथ दोस्तों सूरिया सटर्डे का सुरुवाती 5 दिनों में वर्ड वाइट बोक्स ओफिस कलिक्सन हो चुका है 71 करोड 85 लाक रुपे जहा दोस्तों फिल्म का बजट है 90 करोड रुपे का और फिल्म 5 दिनों में ही दुनिया भर के अंदर 70 करूर रुपे से भी जादा की कमई कर चुकी और सब को सही रहा तो ये फिल्म बहुती जल्द 100 करूर क्लब में भी इंटरी ले लेगी और डेली बॉक्स ओफिस कलेक्शन वीडियोस देखने के लिए आपके अपने इस चेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूली मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में जब तक के लिए खयाल रखे अपना और अपने माता पिता का जे हिंद वंदे मातरम